हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। और आज के इस video में हम लोग क्लास 10th math के प्रश्नावली 3.2 के प्रश्न संख्या 3 के चौथे भाग को सॉल्व करेंगे। अगर आपको ये video अच्छा लगे तो video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा और दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। तो ये video को शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या 3 का चौथा भाग है, एक नगर में टैक्सी के भाड़े में एक नियत भाड़े के अतिरिक्त चली गई दूरी पर भाड़ा सम्मिलित किया जाता है। 10 किलोमीटर दूरी के लिए भाड़ा 105 रुपया है तथा 15 किलोमीटर दूरी के लिए भाड़ा 155 रुपया है। नियत भाड़ा तथा प्रति किलोमीटर भाड़ा क्या है? एक व्यक्ति को 25 किलोमीटर यात्रा करने के लिए कितना भाड़ा देना होगा? तो इस प्रश्न में दो भाग हैं। पहला, नियत भाड़ा तथा प्रति किलोमीटर भाड़ा क्या है, एक तो ये हो गया। दूसरा, एक व्यक्ति को 25 किलोमीटर यात्रा करने के लिए कितना भाड़ा देना होगा, दूसरा ये हो गया। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग ये जानते हैं कि नियत भाड़ा क्या होता है और प्रति किलोमीटर भाड़ा क्या होता है। देखिए, आप कहीं जा रहे हो और ये क्या है, सड़क है, ठीक है, आप यहाँ पर बैठ रहे हो, ठीक है, बैठ रहे हो ना, और आपको क्या करना है, यहाँ तक जाना है, ठीक है। और ये क्या है, बीच बीच में जहाँ पे बस रुकती है पैसेंजर को बैठाने के लिए, ये हो गया, ठीक है। अब क्या है कि जब आप यहाँ पर बैठते हो ना, पहले वाले स्टेशन पे या स्टैंड पे, ठीक है, तो इसका फिक्स चार्ज है कि जब आप बस में बैठोगे या ट्रेन पर बैठोगे, ठीक है, तो इसका हम लेंगे आपसे 20 रुपया। मान लीजिए कि हम लेंगे आपसे 20 रुपया, ठीक है। इसके बाद प्रत्येक किलोमीटर पर, जैसे कि यहाँ से यहाँ मान लीजिए कि 1 किलोमीटर हो गया, इसके बाद यहाँ से यहाँ 1 किलोमीटर हो गया, ठीक है ना। तो मान लीजिए कि इसका चार्ज है 2 रुपया, कितना रुपया, 2 रुपया, ठीक है। तो 20 रुपया ये हो गया। अगर आप यहाँ पर उतरोगे, ठीक है, तो कितना रुपया हो जाएगा, 20 रुपया, ये तो फिक्स है, है ना। यहाँ से यहाँ आओगे 2 रुपया और बढ़ जाएगा, क्या हो जाएगा, 22 रुपया। फिर यहाँ से यहाँ आ जाओगे, फिर 2 रुपया बढ़ जाएगा, क्या हो जाएगा, 24 रुपया हो जाएगा। कितना रुपया हो जाएगा, 24 रुपया हो जाएगा, ठीक है। लेकिन मान लो कि कोई पैसेंजर है और वो यहाँ पर ना बैठ करके क्या कर रहा है, यहाँ पर बैठ रहा है, है ना। तो आप क्या कहोगे, सर 2 रुपया ये हो जाएगा, 2 रुपया ये हो जाएगा, कितना रुपया हो जाएगा, 4 रुपया। लेकिन ऐसा नहीं है, जब आप बस या ट्रेन या कहीं पर भी बैठोगे, ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप बैठ रहे हो तो ये समझ लो कि 20 रुपया फिर इसका चार्ज हो गया, ठीक है। कहाँ से कहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक का, पहले स्टेशन तक का, ठीक है। और फिर यहाँ से यहाँ तक का कितना रुपया हो जाएगा, 2 रुपया। तो 20 और 2 क्या हो जाएगा, 22 रुपया हो जाएगा, ठीक है। नियत भाड़ा का मतलब होता है कि ये भाड़ा फिक्स्ड है, ठीक है। जैसे कि आप बस में बैठ रहे हो तो आपको 20 रुपया चार्ज देना पड़ेगा, मतलब जितना रुपया उसका फिक्स चार्ज है, नियत भाड़ा है, वो आपको देना पड़ेगा। बेशक कि आप बैठ जाओ और आप कहीं मत जाओ, आप उतर जाओ, ठीक है, थोड़ी देर के बाद आप उतर जाओ, ठीक है, लेकिन उसका जो चार्ज है वो तो आपको देना पड़ेगा, फिक्स चार्ज, ठीक है। उसके बाद जैसे जैसे जितना जितना किलोमीटर आप जाओगे वैसे वैसे आपको उसका किराया बढ़ता चला जाएगा, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे कि नियत भाड़ा क्या होता है और प्रति किलोमीटर भाड़ा क्या होता है, क्योंकि प्रति किलोमीटर में क्या है कि जितना किलोमीटर आप दूरी तय करोगे उसके हिसाब से आपको भाड़ा देना पड़ेगा, ठीक है। तो हम लोगों को यही निकालना है ना कि नियत भाड़ा तथा प्रति किलोमीटर भाड़ा क्या है और हमें पता नहीं है। तो ऐसी स्थिति में हम लोग क्या करते हैं, क्रमशः एक्स और वाई मान लेते हैं कि माना कि नियत भाड़ा बराबर एक्स रुपया है और प्रति किलोमीटर भाड़ा बराबर वाई रुपया है। तो लिखेंगे हल, माना कि टैक्सी का नियत भाड़ा बराबर एक्स रुपया है। तथा प्रति किलोमीटर किलोमीटर भाड़ा बराबर वाई रुपया है, ये हमने मान लिया, ठीक है। और प्रश्न में क्या कह रहा है कि 10 किलोमीटर दूरी के लिए भाड़ा कितना रुपया है, 105 रुपया है, ठीक है। तो अब प्रश्न अनुसार चलेंगे। तब प्रश्नानुसार देखिए एक भाड़ा तो फिक्स है जिसको हमने क्या माना है, एक्स रुपया है, तो ए हो जाएगा एक्स प्लस अब जितना किलोमीटर आप चलोगे उसके हिसाब से भाड़ा देना पड़ेगा, ठीक है। तो कितना किलोमीटर चल रहा है, दस किलोमीटर, ठीक है। तो एक किलोमीटर का भाड़ा क्या है, वाई रुपया है, तो दस किलोमीटर का भाड़ा क्या हो जाएगा, दस वाई, ठीक है। और दोनों को जब मिला देंगे तो कितना दे रहा है, एक सौ पाँच रुपया दे रहा है। तो ये हो जाएगा एक्स प्लस दस वाई बराबर एक सौ पाँच रुपया, ठीक है। इसको मान लेते हैं समीकरण एक, ठीक। तथा आगे क्या कह रहा है, आगे कह रहा है कि तथा पंद्रह किलोमीटर के लिए भाड़ा एक सौ पचपन रुपया है, ठीक है। तो एक तो फिक्स है एक्स, ठीक, और प्रति किलोमीटर भाड़ा वाई रुपया है, तो यानी एक किलोमीटर का भाड़ा वाई रुपया है और पंद्रह किलोमीटर तय करना है तो क्या हो जाएगा, पंद्रह वाई। तो एक्स प्लस पंद्रह वाई बराबर कितना रुपया, एक सौ पचपन रुपया है। ठीक है, इसको मान लेंगे समीकरण दो। ठीक, अब इस सवाल को क्या करना है, समीकरण एक और दो को प्रतिस्थापन विधि से बनाना है। और प्रतिस्थापन विधि से हम लोग कैसे बनाते हैं ये आप लोग जानते हैं। ठीक है, समीकरण एक या समीकरण दो से x या y का मान निकालना होता है, और जब समीकरण एक से x या y का मान निकालते हैं तो उस मान को समीकरण दो में प्रतिस्थापित करते हैं, और यदि समीकरण दो से x या y का मान निकालते हैं तो उस मान को समीकरण एक में प्रतिस्थापित करते हैं। ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, समीकरण एक से आगे बढ़ेंगे और लिखेंगे समीकरण एक से, समीकरण एक से। तो समीकरण एक क्या है, x plus दस वाई बराबर एक सौ पाँच रुपया। ठीक है, तो x का मान निकालेंगे, x बराबर क्या है एक सौ पाँच और प्लस का दस वाई है, बराबर के इस तरफ आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस का दस वाई। ठीक है, यानी x का जो मान निकला वो क्या निकला, तो एक सौ पाँच माइनस दस वाई, इसको मान लेंगे फिलहाल समीकरण तीन। ठीक, अब समीकरण तीन में जो x का मान है उस मान को समीकरण दो में प्रतिस्थापित करेंगे। ठीक, और यदि दो से निकाले हुए रहते तो समीकरण एक में प्रतिस्थापित करते हैं। ठीक है, तो लिखेंगे x का मान, x का मान समीकरण दो में प्रतिस्थापित करने पर, प्रतिस्थापित करने पर। ठीक है, तो समीकरण दो क्या है, x plus पंद्रह वाई बराबर में एक सौ पचपन रुपया। ठीक है, तो x को हटाएंगे और x के जगह पर एक सौ पाँच माइनस दस वाई लिखेंगे। ठीक है, क्योंकि x बराबर इतना है, तो एक सौ पाँच माइनस दस वाई, ठीक है, और ये क्या है, प्लस का पंद्रह वाई, ठीक, बराबर में क्या है, एक सौ पचपन। ठीक है, चलिए इसको इस तरफ ही रहने देते हैं फ़िलहाल। अब माइनस का दस वाई है और प्लस का पंद्रह वाई है, है ना, जब घटा देंगे इसमें से इसको तो क्या बचेगा, प्लस का पाँच वाई बचेगा। तो प्लस का पाँच वाई बराबर देंगे क्या है, एक सौ पचपन, और प्लस का एक सौ पाँच जब बराबर के इस तरफ आएगा तो ये हो जाएगा माइनस का एक सौ पाँच। ठीक है, यानी पाँच वाई बराबर घटा देंगे तो पाँच में से पाँच माइनस करेंगे क्या आएगा, शून्य। ठीक है, और पाँच में से शून्य माइनस करेंगे तो पाँच, और एक में से एक माइनस करेंगे तो शून्य आ जाएगा। ठीक है, इसलिए y बराबर क्या होगा, तो पचास बटा में पाँच काटेंगे क्या आएगा, दस। यानी फाइनल जो y का मान आया वो क्या आया, तो दस आया। ठीक है, अब इस y के मान को समीकरण तीन में प्रतिस्थापित करेंगे। ठीक है, तो लिखेंगे Y का मान समीकरण तीन में रखने पर, में रखने पर, ठीक है। तो समीकरण तीन क्या है, x बराबर एक सौ पाँच माइनस दस वाई, ठीक है। और y का मान क्या आया है, तो y का मान आया है दस, है ना। तो यहाँ हो जाएगा x बराबर एक सौ पाँच माइनस दस गुने दस, यानी x बराबर एक सौ पाँच माइनस दस में दस से गुना करेंगे तो यह आ जाएगा एक सौ, यानी x का मान क्या आएगा, एक सौ पाँच में से एक सौ घटाएंगे बचेगा पाँच, ठीक है। यानी कि x का मान आ गया पाँच, ठीक। और हम लोगों ने क्या माना था, देखिए यहाँ हम लोगों ने माना था कि माना कि टैक्सी का नियत भाड़ा एक्स रुपया है तथा प्रति किलोमीटर भाड़ा वाई रुपया है, है ना। तो जो एक्स का मान आया वो क्या हो गया, एक्स का मान हो गया नियत भाड़ा और वाई का मान हो गया प्रति किलोमीटर भाड़ा, ठीक है। तो एक्स का मान पाँच है, यानी कि नियत भाड़ा हो गया पाँच रुपया, ठीक है, और प्रति किलोमीटर भाड़ा हो गया दस रुपया, ठीक। तो चलिए सबसे पहले इसको लिख लेते हैं। लिखेंगे अतः टैक्सी का नियत भाड़ा x बराबर कितना, पाँच रुपया तथा प्रति किलोमीटर किलोमीटर भाड़ा यानी y बराबर कितना रुपया है, दस रुपया, ठीक है। अब इसमें एक चीज़ और कह रहा है, एक व्यक्ति को पच्चीस किलोमीटर यात्रा करने के लिए कितना भाड़ा देना होगा, है ना। तो लिखेंगे पच्चीस किलोमीटर किलोमीटर की यात्रा के लिए चुकाया गया भाड़ा बराबर, तो फिक्स क्या है, पाँच रुपया, है ना। पहले चलिए इसको लिखते हैं, x plus क्या हो जाएगा पच्चीस वाई, तो x का मान क्या है पाँच प्लस पच्चीस गुने y का मान क्या है दस, तो पच्चीस में दस से गुना करेंगे क्या आएगा दो सौ पचास और पाँच दो सौ पचपन रुपया, ठीक है। यही क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। और एक आंसर ए हो जाएगा और ए हो जाएगा, ठीक है।
तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये सवाल समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा आपके कमेंट का जवाब देने का। और दोस्तों हमने पिछले साल तक पूरे सिलेबस को कंप्लीट करा रखा है, जिसका अलग-अलग प्रश्नावली के हिसाब से प्लेलिस्ट बना हुआ है और उस प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया हुआ है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं। तो फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।